और दोस्तों क्या हालचाल। सो, आज इस वीडियो में हमने जैसा आपने थंबनेल में देखा और टाइटल में देखा, विक्टस की Build Quality को डिस्कस करेंगे, क्योंकि जैसा मैंने पोस्ट डाला था आज से तीन चार दिन पहले, बहुत लोगों का क्वेरी आया, कमेंट आया कि भैया विक्टस का तो Build Quality नहीं अच्छा है, तो कैसे ले इस Laptop को। देखो यार, जितने लोग कहते हैं ना Build Quality अच्छा नहीं है, उसमें से 50-60% वो लोग हैं जो लोग दूसरे के वीडियोस देखकर ऐसा कमेंट कर रहे हैं। मैंने भी वीडियोस देखा और मैंने Ryzen 5 Victus का ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, जाकर आप देख सकते हो। और ये लेटेस्ट थर्टींथ जनरेशन है, क्या अपग्रेड हुआ है टेस्टिंग वाइज, गेमिंग वाइज, वो तो चलो आगे हम देखेंगे, लेकिन Build Quality मैटर्स जो आज हमारा टॉपिक है। क्या विक्टस गुड इनफ Laptop है जिस प्राइस रेंज में आपको देखने को मिलता है कि नहीं। देखो यार, अगर हम इस थर्टीन जनरेशन एच प्रोसेसर वाले Laptop की हम बात करें ना, आई फाइव के साथ आता है, ये आपको अंडर वन लाख पड़ता है, जबकि कोई भी thirteen generation laptop I five के साथ एक लाख के ऊपर पड़ता है। ये आपको Laptop 5% डिस्काउंट और 10% क्रेडिट कार्ड पे कैशबैक के साथ समवेयर अराउंड one ninety five, ninety six thousand rupees का पड़ेगा। That's not a good deal. चलो वो तो आपको आगे पता चलने वाला है। और Sampatti Computers का आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे चेकआउट कर सकते हो क्या डील इस पर आपको वो दे सकते हैं। रेस्ट Build Quality जो हमारा टॉपिक है वो इसको हम कंपेयर करेंगे Neo 16, Tuf F15 और Rog Strix Scar series, सारे इससे महंगे Laptop हैं। और ये जो सबसे सस्ता Neo 16 है, इसके कॉम्पिटिटिव में उससे भी दस हजार रुपया सस्ता आपको ये पड़ रहा है। रेस्ट एच प्रोसेसर और एच एक्स को थोड़ा दिमाग में रख सकते हैं कि हाँ वो एच एक्स है, ये एच है, बट स्टिल टॉपिक से नहीं डाइवर्ट होते हैं, जो कि है Build Quality. चलो यार, सबसे पहले हम इसके लुक्स की बात कर लेते हैं। मुझको एग्जैक्टली ये Laptop जो लुक्स के हिसाब से मैं कहूँ ना, तो ये उनके लिए ज़्यादा प्रेफरेबल है जो एक, you know gaming plus productivity वाला लुक के साथ जाना चाहते हैं। Because जो फर्स्ट इंप्रेशन इस Laptop को देखकर आता है ना, they feel it's feel like it's a powerful laptop but not completely a gaming laptop. Okay, ये वी का लोगो जिन लोगों को पता होगा they will configure it out कि भाई ये तो Gaming Laptop ही है, अदरवाइज पेरेंट्स को नहीं पता चलने वाला है। इसका लुक ही ऐसा आता, प्लस वेट भी 2.3 केजी से ज़्यादा नहीं है, जबकि देखा जाए तो 16 इंच का Laptop है यार, भारी होना चाहिए, बट स्टिल क्योंकि मेटल का इन्होंने यूज नहीं किया है, ये प्लास्टिक बॉडी में आता है, लेकिन इसका जो फिनिश है कहीं पे भी फिंगरप्रिंट वैसा नहीं पड़ता है जो कि दूसरों में पड़ता है मेटल बॉडी होने के कारण। अब आ जाते हैं सबसे पहला पॉइंट जो कि है इसका बॉडी फ्लेक्स। बॉडी फ्लेक्स अगर मैं देखूं, चारों Laptop का आपका बॉडी फ्लेक्स यहां देख सकते हो कि मैं चारों को कंपेयर कर रहा हूं, और हल्का बॉडी फ्लेक्स इन चारों Laptop में देखना, मतलब बहुत माइनर, ये नहीं कह सकते कि विक्टस में ज्यादा बॉडी फ्लेक्स है प्लास्टिक बॉडी होने के बाद भी। रेस्ट अगर आप इसका कीबोर्ड फ्लेक्स भी देखोगे तो कीबोर्ड फ्लेक्स तो भाई चारों में ना के बराबर है। क्या Build Quality हम खराब कह सकते हैं इसका, सिर्फ एक वोबलिंग को लेकर? चलो वोबलिंग भी चेक कर लेते हैं। वोबलिंग जैसा लोग कहते हैं कि भाई वोबलिंग बहुत ज़्यादा है इस Laptop में। देखो यार 16 इंच का Laptop है, स्क्रीन थोड़ा पतला बनाया है इन्होंने देखा जाए तो सीमलेस रखने के लिए, और आपके सामने है इतना वोबलिंग आपको ऑलमोस्ट हर Laptop में नहीं कहूँगा, मतलब माइन्यूट सा थोड़ा सा ज़्यादा है, मैं ये मान सकता हूँ। थोड़ा सा वॉबलिंग आप कह सकते हो, बट ऐसा नहीं है कि उसके लिए आप इशू बना दो कि Build Quality खराब है एंड ऑल, मुझे नहीं लगता। आप अपने सामने कंपैरिजन देख लो यार, मैंने इसको Neo 16 से जो कंपेयर कर रहा हूँ, Tuf F15 से कंपेयर कर रहा हूँ, और इवन आपका Rog Strix Scar series से कंपेयर जिससे नहीं किया जा सकता है, बहुत ज़्यादा प्राइसिंग में वो Laptop आता है, बट स्टिल मुझे ऐसा लगता है जो लोग कहते हैं कि Build Quality इसका बहुत वर्स है एंड ऑल, अगर आप वो Laptop यूज़ कर रहे हो तो मेरे को कमेंट करके बताओ। मैं तो आपको क्लियरली सामने एग्जांपल दिखा दिया, इससे महंगे लैपटॉप्स के साथ कंपेयर कर दिया, Tuf F15 के साथ भी कंपेयर कर दिया। आप वहां पर देख सकते हो कि यार Tuf F15 में भी हल्का सा वोबलिंग है। और फैन चलाकर चलो एक बार देख लेते हैं, फैन चला दिया हूं फुल ऑन स्पीड में। अब अगर आप कंपेयर करके देखोगे तो कितना वॉबलिंग है। ये कह सकते हैं कि इन चारों Laptop में अगर वॉबलिंग को पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाए तो ये नो डाउट उतना परफॉर्म नहीं कर रहा है, लेकिन क्या बहुत ज़्यादा वॉबलिंग है? नहीं, I don't feel like कि बहुत ज़्यादा वॉबलिंग है। बैक साइड से भी अगर आप देखोगे तो Build Quality आप देख सकते हो कि इस Laptop का क्या है। प्लस HP Victus यार काफ़ी वक्त से नामी Laptop रहा है, काफ़ी लोगों का पसंद है, कुछ लोग हेटरेट भी फैलाते हैं, I don't know why. भाई हर चीज़ में कुछ अच्छा होता है तो कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अप एंड डाउन्स होता है, हर चीज़ को कंसीडर करके चलना चाहिए। प्लस HP आज भी नंबर वन रैंक करता है अपने कस्टमर सर्विस को अगर हम कंपेयर करें किसी भी और से। ये नहीं कह रहा हूं कि किसी और का खराब है, बट अगर मार्केट रिसर्च की बात की जाए तो HP and Dell they are doing very well, कोई क्वेश्चन नहीं है। ऐसा नहीं कि एसर कम कर रहा है, मैंने आपको एग्जांपल बताया, एसर का भी सर्विस बहुत अच्छा है, अपना आसूस का भी बहुत अच्छा है, बट स्टिल HP का काफ़ी अच्छे मार्केट में नाम है। यस I will say कि गोइंग फॉरवर्ड वो अपने HP Victus को भी थोड़ा मेटल बिल्ड में बनाए, बट I feel like वो ये इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि भाई प्राइस को भी मैनेज करना है, है कि नहीं। सोलह जीबी का आपको इसमें रैम मिल जाता है, D D R five, thirteen generation आपको इसमें चिपसेट मिल जाता है, 4050 RTX मिल जाता है। You are getting a laptop full packed of lots of latest chipsets and features. उस हिसाब से आपको क्या लगता है मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। ये टोटली डेडिकेटेड वीडियो अपना Build Quality पर था। रेस्ट इसका complete gaming test, performance benchmarks and all तो नेक्स्ट वीडियो में आने ही वाला है, because मेरे एडिटर भाई थोड़ा घूमने गए हैं तो अकेले पॉसिबल नहीं हो पा रहा है मैं सारा कुछ करूं। But yes then also video जल्दी आएगा दोस्तों। बी इन टच। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अकॉर्डिंगली मुझे भी पता चलेगा कि आप लोगों का फीडबैक क्या है। जो विक्टस यूज कर रहे हैं और जो विक्टस खरीदने का सोच रहे हैं उनको थोड़ा सा क्लैरिटी मिलेगा। रेस्ट नंबर तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Sampatti Computers का, विक्टस माइंड में है तो आप वहां कॉल कर सकते हो। विक्टस ही क्यों, कोई भी और Laptop आपके दिमाग में है आप वहां पर कॉल कर सकते हो।